नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सक्सेस प्लस अकेडमी के प्लेटफॉम पर मैं हूँ सुमी चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महान ग्रीक फिलोसोफर और मैथमेटिशन पाइथागोरस की जीवनी और उनके योगदान के बारे में तो जबी भी बात आती है पाइथागोरस की तो आप सभी के दिमाग में एक पर्मे एक ठियोरम जरूरर क्लिक करती होगी जिसको हम क्लास 8 से पढ़ते आ रहे हैं कि एक राइट एंगल ट्राइंगल में हाइपोटेनियस का जो स्कॉाइर है वो बेस के स्कॉाइर और पर्पेंडिकुलर के स्कॉाइर के सम के बराबर होता है ये वाली theorem जो है सभी ने पड़ी है क्योंकि बहुत important theorem है geometry की बात करें चाहिए trigonometry की बात करें ये theorem सब जगे काम में आती है एक आधार वुत पर में है एक तरीके से ये तो इसके बारे में आप सभी ने सुना होगा कि पाइथगोर्स एक बहुत ही मशूर और बड़े mathematician थी लेकिन इनका योगदान सिर्फ maths में ही नहीं है इसके अलावा इनका योगदान जो है वो दर्शन सास्तर जिसको हम philosophy कहते हैं इसमें भी है astronomy भी है उसके अलावा और भी बहुत सारे subjects में इन्होंने अपना योगदान दिया है music में भी इनका contribution है तो एक बहुत ही बड़े philosopher और बहुत ही बड़े scholar के रूप में यह जाने जाते हैं तो जब भी बात आती है ancient Greek philosophers की western philosophy में तो उसमें बहुत सारे philosophers हैं जिनको हमें पढ़ना है और बहुतों को हमने पढ़ भी लिया है तो ये तिगड़ी जो है जो शुरू होती है Socrates, Plato और Aristotle से इन तीनों की biography हम already cover कर चुके हैं और इनके जो सिश्य हैं Alexander the Great जो की एक Wahan raja के रूप में जाने जाते हैं सिकंदर महान जिनको विश्व विजयता हम कहते हैं उनकी biography भी कर ली है और आज हम बात करेंगे Pythagoras की तो Pythagoras भी एक Mahan philosopher के रूप में और mathematician के रूप में जाने जाते हैं आज जानते हैं कि इनके जीवन में क्या कुछ घटित हुआ और क्या-क्या इनके contribution रहे, किस तरीके की जीवन इन्होंने बिताया, क्या-क्या इनका योगदान है, सब चीजों को detail में चर्चा करेंगे. तो सबसे पहले पाइथागोर्स theorem की ही बात कर लेते हैं, जिन लोगों को पाइथागोर्स theorem याद नहीं है, बहुत पहले पड़ी थी, तो आज देख लीजिए, ये theorem लगती है एक right angle triangle में, right angle triangle जिसका एक angle, कम से एक angle क्या होता है, 90 degree होता है, तो एक 90 degree वाला triangle जो है, जिसको right angle triangle कहते हैं, उसमें 3 side हैं, और जो 90 degree के सामने की side होती है, उसको बोलते हैं hypotenuse, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं इसको current, ठीक है, उसके अलावा बाकी जो 2 side बची, उसमें एक होता है आधार, यानि की base, और एक होता है lump, यानि की perpendicular, तो पाइथागोर्स ने अपनी theorem में ये प् square है, वो perpendicular के square और base के square के sum के बराबर होता है, और ये जो theorem है, ये बहुत important theorem बनी, आज तक इसको हम पढ़ते ही जा रहे हैं और हमेशा पढ़ते रहेंगे, ठीक हैं, हर तरीके के building constructions में और बड़े बड़े fly or बनते हैं, और जो भी technology इस्तमाल होती है, पाइथागोर्स की theorem लगती है, आप जानते हैं, trigonometry भी उसमें लगती है, छे trigonometric जो functions हैं, जिसमें science theta, cos theta वगेरा होते हैं, उन सभी का आधार है ये theorem, ऐसे ही ये theorem नहीं है, तो ये एक important theorem है, इस वज़े से हम पाइथागोर्स को जानते हैं, लेकिन इनका बाकी भी योगदान रहा है, किस-किस हैं, calculation के उपर आधारित science है, उसके अलवा, metempsychosis, जिसको है, बोलते हैं, जो एक तरीके से spiritual world की बात करते हैं, पर मात्मा के साथ आत्मा का मिलन, और afterlife, reincarnation की जो बात होती है, scientific version जो है, उसको बोलते है, metempsychosis, इसमें भी इनका योगदान रहा है, mysticism में भी इनका योगदा मानते थे कि अगर आपको spiritual world से पूरी तरीके से connect होना है, तो आपको दो ही रास्ते अपनाने होंगे, या तो आप mathematics के थ्रू जूड सकते हैं, पूरे के पूरे बर्मांड से उसके साथ अपना resonance establish कर सकते हैं, और दूसरा रास्ता है आपका music का, तो music से या फिर math से ही आप ए पाइथा सकते हैं, ऐसा मानना था, पाइथागोर्स का, तो आप ये सोचिए, maths को कितना higher इन्होंने दर्जा दिया है, तो इसलिए सब को maths पढ़नी चाहिए, और एक बात मैं बता हूँ, आपको जितनी भी study होती हैं, दुनिया भर में, किसी भी लेके intellect को, intellect को जो collect, एक तर को जो measure करने वाली जो चीजे हैं, जैसे IQ टेस्ट वगेरा होते हैं, उसमें ज्यादा तर जगए आपको एक चीज़ common मिलती है, कि जो maths पढ़ने वाले लोग हैं, जो scholar maths को पढ़ते हैं, उनका जो mind है, वो थोड़ा सा ज्यादा sharp होता है, एक study के तहती मैं आपको बात बता क्यों होता है, maths आपके mind को puzzle solving बनाता है, उसको expand करता है, आपके mind की जो सीमाई हैं उनको expand करता है, इसलिए maths को ज्यादा उंचा दर्जा दिया जाता है, ज्यादा तर जगए, ठीक है, उसके लिए पाइथागोरियन जो विचार हैं, उनके ये founder माने जाते हैं, अब बात करत है, वो है, be silent, or let the words be worth more than silence, एक कहते हैं कि silence एक बहुत powerful weapon है, कहा जाता है ये बात आपने सभी ने सुनी होगी, तो इन्होंने क्या कहा है, इस बात में ही, आप इसको समझे, इन्होंने कहा कि या तो चुप रही है, अगर आप चुप नहीं रहना चाते हैं और कुछ बोलना तो आपका बोलना, उस silence से तो ज़्यादा worth रखना चाहिए, वरना चुप रहना ज़्यादा better है, ठीक है, तो silence से ज़्यादा अच्छे आपके पास शब्द हैं, तो ही बोलिए, वरना मत बोलिए, दूसरी बात इन्होंने कही, if there is be light, then there be, there is darkness, if cold, there is heat, if height, there is depth, यानि कि सि ृड़ भी है, ये देखिए, एक बात है, कि जैसे अगर आप सिर्फ मीठा खाते रहें, तो आपको ये किसे पता चलेगा कि कड़ुआ कि किडवा क्या हुता है, अगर आप कड़ुआ और मीठा दोनों टेस्ट करते हैं, तब ही आपको पता होता है, कि ये मीठा है और ये तो आपको उसका नाम ही नहीं पता होगा कि वो क्या चीज है तो उसलिए हम कोल्ड और हीट जो है वो क्या है रस्पेक्टिव चीज़ है ना कि ये ठंडा है ये गरम है रस्पेक्ट में ये इसके कंपेरिजन में ठंडा है ये इसके कंपेरिजन में गरम है ये इसके को कई है कहीं प्रोस्परिटी है तो कहीं एड़सिटी भी है कहीं गरीबी है कहीं अमेरी है यह सब चीजें हैं मतलब एक ही चीजें साथ साथ चलती रहती है ऐसा नहीं है कि अगर आप सिर्फ यह कहें कि हमेशा prosperity ही रहनी चीए, ऐसा नहीं हो सकता possible, दोनों ही चीजें चलती रहेंगी, एक balance हमेशा चलता रहेगा उसके बाद इन्होंने कही, no one is free who has not obtained the empire of himself, no man is free who cannot command himself हम कहते हैं कि जैसे हम कहते हैं हम आजाद हैं, 1947 में देश आजाद हो गया लेकिन हर व्यक्ति क्या अपने आप से आजाद है, क्या समाज के बनाए हुए रूडी वादी परमकराओं से आजाद है, क्या खुद के बनाए हुए खुद अपने विचारों से आजाद है मतलब ऐसे विचार हैं कि वो आजाद है क्या आप अपने आपको पूरी तरीके से आजाद समझते हैं एक आजाद व्यक्ति तो होना सिर्फ देश के मतलब किसी सरकार के ही हाथ में नहीं होता उसके एक बड़े माइने हैं उनको इन्होंने समझाने की कोशिश करी है उसके बाद इन्होंने कहा है एक व्यक्ति जो अपने घुटनों पे एक बच्चे की मदद करने के लिए जुका है उससे बड़ा कोई हो नहीं सकता उसके बाद इन्होंने कहा है man is mortal by his dreams and immortal by his desires तो एक व्यक्ति mortal है यानि नश्वर है अपने सपनों से और अपने desires से वो क्या है immortal है मतलब अमर है ये इस तरीके की बातें पाइथोगोर्स ने कहा है तो आप उनके समझ सकते हैं उनके mind के standard को समझ सकते हैं कि पाइथोगोर्स किस तरीके के व्यक्ति थे अब जानते हैं कि पाइथोगोर्स कौन थी कहां से आये थे, कहां पैदा हुए, कहां उनकी death हुई, कहां उन्होंने अपनी सिक्षा education दी तो pure mathematician, fast pure mathematician के रूप में इनको जाना जाता है पाइथागोर्स को और ये जो पाइथागोर्स theorem हम बात करते हैं, right angle, triangle वाली ये जो theorem है, इसका ऐसा माना जाता है कि Babylonians जो थे, वो एक हजार साल पहले ही जानते थे ये जो theorem है, ये की ऐसा होता है कि हाइपोटेनिस का square जो है, वो इन दोनों के square के sum के बराबर होता है Babylonians ये जानते थे, उनके construction में ये चीज़ दिखती है, उनके जो system है उनका, जो उनकी सब्वेता थी Babylonian की उससे पता लगता है कि वो जानते थे लेकिन वो कभी प्रूव नहीं कर पाई, और प्रूव कौन कर पाया, पाइथागोर्स कर पाई, ठीक उसके बाद इन्हों ने, पाईथागोर्स ने अपने एक नए विचार रखे, फिलोसोफी में, इन्हों ने spirituality में काफी सारे concept दिये, उसके लावा government की form के उपर इन्हों ने काफी बातचीत की, अपनी education का एक system निकाला, और एक नया way, founder of a new way of life इन्हों ने लोगों को दिया उसके अलावा इनके political और religious teaching जो थी, वो माने जाते हैं कि ये जो philosophers आगे हुए, Plato, Aristotle वगेरा, इनको भी इन्हों ने influence किया, आपको मैंने जब Plato की biography बताई थी तो मैंने कहा था कि पाईथागोर्स से काफी influence थे, Plato, उसके बाद Plato के सिर्शे बने Aristotle और Aristotle भी पाईथागोर्स से क ज़्यादा मानते थे, तो इनका एक परभाव था बाकि फिलोसोफर्स पे, तो इसलिए इनके विचारों को कहा जाता है magna gratia, Greek philosophers के उपर इनका एक बहुत superior परभाव था, उसके बाद बात करते हैं कि आगे चलके बहुत, पाईथागोर्स ने भी जो सिर्फ पाईथागोर् टर्निंग भी दी, उन्होंने फाइफ रेक्टेंग सॉलिट्स की भी बात इन्होंने की, रेगुलर सॉलिट्स की इन्होंने बात की, theory of proportional दी, spherical, spirit city of earth की बात की, हलंकि earth sphere नहीं है, ये अंडाकार है, लेकिन इन्होंने spirit city की बात करी, जो कि एक closest version है, sphere का, इसका sorry, अंडाकार होने के अलावा, sphere की बात, इसके बात closest थी, flat वगेरा, earth या चोकोर तो नहीं बताई ना, कम से कम इन्होंने, अंडाकार, spherical बताई, उसके बाद, जो morning और evening star है, जिनको हम venus star कहते हैं, धुरुतारा जो है, जो हम बोलते हैं, sorry, venus star जो है, venus planet जो है, उसकी बात भी इन्होंन dialogues में से एक dialogue है, timeasius, timeasius जो है, इसमें pythagoras की teaching के बारे में, plateau ने describe कर रखा है, कि वो किस तरीके के educator हुआ करते थे, किस तरीके के scholar हुआ करते थे, अब इनके जनम्स के उपर आ जाते हैं, ऐसा मना जाता है कि लगबग 570 BC में, समोस नाम की एक जगे थी, Greece में, पहले हम इस बोटा सा देश है, Greece, जिसको हम युनान भी कहते हिंदी में, लेकिन एक समय पर यह बहुत बड़ा सामराज्य हुआ करता था, यह है, ग्रीस और ग्रीस यह यलो कलर में दिख रहा है, यह सारा ग्रीस है, यह एसिया माइनर जो है, यह आज के समय टर्की वाला हिस्सा है, यह भी इनका हिस्सा हुआ करता, तो यह है समोस आइरलेंड, ठीक है, यह समोस आइरलेंड है, यहाँ पर जनम हुआ था, पाइथागोर्स का, और यह ग्रीस की बात चली रही है, तो एक समय ऐसा था, जब एलेक्जंडर दा ग्रेट ने इतना बड़ा सामराज्य बना दिया था मैसिडोनिया में जनम हुआ था, अलेक्जंडर दा ग्रेट का, यह है मैसिडोनिया यहाँ पे, और उस समय उसके बाद अलेक्जंडर ने अपने जिंदगी में, अगले 12 साल में, लगबग 19-20 साल की उमर में वो बने थे राजा, और 32 साल की एज में तो उनकी डेथ ही हो जानते हैं, हिंदी में हम उसे जहलम नदी का यूद कहते हैं, जहलम के किनारे हुआ था, इसलिए यहां तक आया था, लेकिन बाद में अलेक्जंडर की डेथ के बाद यह एंपायर फिर से छोटे छोटे राज्यों में बट गया कि इसके जो गावर्नर थे अलेक्जंडर के यहां इनका जनम होता है, इनके पिता का नाम था मैनिस कारो और मैनिस कारो और इनकी माता का नाम था पाइथिया, ठीक है, यह मर्चेंट वा करते थे इनके पिता जो हैं, वो मर्चेंट थे सिटी में और इनका पूरा नाम माना जाता है पाइथागोर्स का पाइथागोर्स तक जो इनकी जो परसनल लाइफ है उसके उपर काफी सारी अलग-लग हिस्टोरियन्स के अलग-लग मतभेद हैं मतभेद इसलिए हैं क्योंकि पाइथागोर्स ने खुद कोई किताब नहीं लिखी पाइथागोर्स ने अपनी ओटोगाइगराफी तो लिखी नहीं अलग-लग जगह पर बहुत सारे वर्जन मिलते हैं कि डेथ को लेकर हैं उनके तीन-चार वर्जन मिलते हैं कि यहां डेथ हुई यहां डेथ हुई या कैसे डेथ हुई यह नहीं पता कुछ समय बाद वो उन्होंने इनकी बायोग्राफी आगे कर चलके लिखी है जो की काफी सटीक वानी जाती है comparatively अधर जो sources हैं उनसे अब ये मैंने आपको रीजन बता दिया कहां पे कौन से से dictatorship को रूल हुआ करता था तो उसके बाद ये लगभग 532 BC में ये चले गए थे इटली में इटली की एक जगह क्रोटोन क्रोटोन में जाके इन्होंने अपनी एथी को पॉलिटिकल अकेडमी खोली अपने वहां पे अपने पॉलिटिकल आइडियाज को स्प्रेड करने के लिए अपनी टेचिंग्स को देने के लिए वहां पे इन्होंने 532 BC में जाके अपनी एक तरीके से एजुकेशन अकेडमी खोली इजिप्ट और बेबिलोन में भी ये गए थे एज यंग मैन ऐसा भी माना तो ऐसा मना जाता है कि यहां तक 510 BC तक वहीं पे थे ये और अगले 20-22 साल तक वहां रहे वहां पे अपने टीचिंग्स दी अपने एक तरीके से चीजों पे रिसर्च की पाइथा वर्स ठोरम भी दी ये सब चीजें उन्हों ने वहां पे जाके ही करी और उसके बाद वहा एक साइड के पहले एक साइड को खीची जाए जो कि अन्य दो साइड को कहीं न कहीं मिलाती है ठीक है यह ABC Universal है मैं जल्दी सी बता देता हूं यह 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 तो यह अन्य दो साइड को यहां पे मिलाती है नदी और इप तो यह AD अपॉन DB जो है वह होगी AE अपून CE यह मैं को बस थेयोर्म का वो बता रहा हूँ यह थेयल्स थेयोर्म आपको याद होगी 10 खलास में अगर आपने पड़ी है तो तो थेयल्स भी एक बहुत महान गणितग्या माने जाते हैं और यह उस समय बड़े थे एज में काफी बड़े थे यह इससे भी पुराने फिलोसोफर हैं जिनके हम बात कर रहे हैं पाइथागोर्स पाइथागोर्स के पहले की दिन थे तो इनसे इनोंने काफी कुछ शीखा और इन की खुद की अकेडमी थी थेयल्स की मिलेटस में Miletus में इनकी Academy थी और इनका एक चेला था जिसका नाम था NXC Mender से भी काफी सारे Lectures लिए हैं Pythagoras ने तो Pythagoras Thales से भी पड़े और उसके बाद Miletus से भी इन्होंने अपनी Education थोड़ी बहुत वहाँ से भी इन्होंने Maths सिखी है तो Thales और जो Alex Mender है NXC Mender ये दोनों काफी इन्होंने Influence किया है Pythagoras को उसके बाद बात करते हैं जो Contribution है या फिर Influence की और बात करें तो इसमें Mathematics में तो इनका Interest था ही था साथ साथ में Astronomy भी भी था उसके अलावा जब इन्होंने Egypt में गए तो इन्होंने Astronomy पे काफी एक तरीके से अध्यान किया क्योंकि Egypt की जो पुरानी सब्वेता थी वहाँ पे Astronomy के ओपर काफी एक तरीके से Astronomy साइंस जो है वो काफी ग्रो कर चुका था Egypt की सिविलाइशन में उसके बाद Thales से पढ़े ही एनेक्सी मेंडर से ये पढ़े ही Geometry और Cosmology पे इन्होंने अपने सिध्धान्त दिये एक तरीके से ये कहा करते थे कि Match और जो Music है वो एक तरीके से इस पूरे Cosmos इस पूरे Universe को Connect करने का एक बहुत ही गजब का जरिया है या तो आप Match के थूर जोड़ जाएए या फिर आप Music के थूर जोड़ जाएए ये इनकी Teachings में भी कहा गया है ठीक उसके अलावा इनके वाइफ और चिल्डरन्स की अगर बात करें तो अलग अकाउंट्स में अलग लग बाते मिलती हैं एक बात जो इनके जिनों ने इनके वाइफ गुराफी लिखी फॉर फरी ये कहते हैं कि इनकी वाइफ का नाम था थियनो जो क्रेट की एक लेडी थी और उनसे इनको कुछ बच्चे थे एक उनकी बेटी थी और भी उनके एक दो बच्चे थे कुछ अकाउंट्स में कहा गया है कि ये ही कहते हैं कि दो तो बेटे थे इनके एक बेटे का नाम था घलोगी और एक का नाम था एरिक जोट उसके लावा एक बेटी थी जिसका नाम था माया और ये बच्चों को लेकर ही क्रोडोन में क्रोडोन में रहते थे साथ में उसके बाद जब तक इनको वहाँ से भागना नहीं पड़ा हूं उनको जब तक वहाँ से मार ना दिया, ऐसा अलग-अकाउंट्स में मिलता ही है, कुछ अलग-अकाउंट्स में कहा जाता है, कि इनके जो बच्चे हैं, वो दो बच्चे थे, कहीं तीन बच्चे दे रखे थे हैं, यह सब चीजे जो हैं, ज्यादा इंपोर्टेंट हैं नहीं, थीक है थी उन्हों के कुछ इस्टुट्ट्स कहते हैं कि उनके wife नहीं थी उन्होंने शादी ही नहीं कि कोई उनके बैचा था यहीं नहीं तो इस तरीके के account यहाँ पे अलग-लग मिलते हैं तो मतबेद हैं कोई इसमें ज्यादा matter भी नहीं करता है गुरू की authority है उसको वो ज्यादा कभी भी challenge नहीं करते थे unlike Aristotle और अगर हम Plato की बात करें तो वो गुरू सिश्या में भी एक तरीके से कुछ political विचारों के उपर मतमेद हुआ करते थे लेकिन ये ऐसा नहीं मानते थे ये अपने गुरू की हर एक teaching को पूरी तरीके से माना करते थे उसके बाद इन्होंने जो math का जो योगदान है जो mathematics का जो एक तरीके से ओधा है उसको उन्होंने बहुत बढ़ाया उन्होंने math को ऊपर calculus हो या geometry हो या फिर ये जो trigonometry का जो हिस्सा है पाइथोगोरियन ध्योरम दी इस सभी के अंदर ही इन्होंने ये कहा कि math ही एक ऐसा आपके पास subject है math और music दो ही ऐसे subject है जिसके साथ आप एक जो cosmic energy है उसके साथ अपनी खुद की energy का एक तरीके से resonance establish कर सकते हैं जिससे आप अध्यात्मिक तोर से जुड़ सकते है math को एक अध्यात्मिकता से इन्होंने जोडने की कोशिश करी है ठीक उसके लावा religious school और philosophical religious school है करोटन में खोली सिर्फ scientific बात नहीं करते थे religious बात भी करते थे spirituality की भी बात किया करते थे और इनके जो followers थे उनको कहा जाता है mathematics होई mathematics होई जो थे ये एक पूरी तरह से society बनी हुई थी और एक तरीके से एक गुरू के ज़स्ट तरह से आश्रम में रहा करते हैं उसी तरीके से इनके आश्रम में एक तरीके से रहते थे जैसे हमारे यहाँ पर पूराने रिशिमूनियों के जो सिश्चे हुआ करते थे वो रहते थे उनके साथ उनको purely वेजिटेरिन हुआ करते थे उनको strict rules follow के करवाया जाते थे तो एक पूरी तरीके से इस तरीके का institute इनके पास हुआ करते थे institute इनके पास था जिसमें यह अपने सिश्यों को रखे जिनको mathematics को ही कहा जाता था पूरे strictly रखा करते थे गुरू कूल की तरह ठीक उसके बाद बात आती है यह theorem की यह हमने अलड़ी पढ़ ली है और last में हम इनके belief की बात करते हैं कि belief किसमे करते थे कि mathematics को यह reality से connect करते थे कि nature के हर एक हिस्से में आप mathematics, mathematically उसको उसके regions को प्रूव कर सकते हैं mathematics जो है उसको काफी ज़्यादा यह एक तरीके से मानते थे उसको उपर एक तरीके से उंचा दर्जा देते थे हर एक deepest level पे mathematics को आप एक तरीके से connect कर सकते हैं इसा इनका मानना था और कहते थे कि philosophy का जो यूज है वो spiritual purification के लिए भी हो सकता है सिर्फ political विचार धारा नहीं है philosophy आप यह मैं सोचे कि philosophy का इस्तमाल सिर्फ politically होगा उसका spiritual purification के लिए भी हो सकता है उसके अलावा इन्हों ने जो divine के साथ connect करने का तरीका बताया है music और mathematics का वो मैंने आपको बताये दे है mystic symbols के significance की भी यह बात करते थे और जो strict loyalty और secrecy की भी बात करते थे कि loyal होना कुछ रिष्टों में या secret होना जो दो रिष्टों के बीच की जो गरीमा है उसको बचा के रखने के लिए वो भी एक important है that all brothers that others should observe strict loyalty and secrecy हर तरीके से जो दो लोगों के बीच की जो bonding है उसको वो secret रहना चाहिए loyal होना चाहिए इन सब चीजों के बारे में भी अपनी teachings में नोंने बताया है अब बात आती है anti-pythagorean rebellions की ये क्यों हुआ कि पाइथागोर्स के भी कोई खिलाफ क्यों था वो तो एक mathematician थे वो तो एक philosopher थे लोग इनके खिलाफ क्यों थे इसके दो रिजन है एक रिजन तो ये है पहले हम इस बात को समझते हैं कि जब पाइथागोर्स क्रोटोन में रहा करते थे क्रोटोन में रहते थे तो क्रोटोन के पडोसी में एक state हुआ करता था जिसका नाम था cybris cybris जो है इसको 510 में क्रोटोन ने एक लड़ाई में हरा दिया और इसको capture कर लिया cybris को इन्होंने अपनी कोलोनी बना लिया और इन्होंने एक तरिके से उसको हरा दिया था उसके बाद क्या है कि ये जो क्रोटोन के लोग थे और cybris के जो लोग इखटा हुए तो इन्होंने ये विचार आया इनके दिमाग में क्यों न हम एक democratic constitution लेके आए मतलब democracy को establish करना चाते ही थे लोग तो पाइथागोर्स इस आइडिया के बिल्कुल खिलाफ थी देखे आप प्लैटो की बात करें पाइथागोर्स की बात करें या सौकरिटीज की बात करें ये लोग तीनों ही democracy में बिलीव नहीं करते थे ये democracy को ज़्यादा अच्छी सरकार नहीं मानते थे हलांकि अगर आज आप modern world में देखो तो democracy form of government जो है उसको सबसे अच्छी government माना जाता है बाकी comparison में चाए मोनार्की हो चाए dictatorship हो या फिर कोई और सरकार हो olio gracie हो सभी में democracy को सबसे अच्छी सरकार माना जाता है और उसका कोई अच्छा उससे बहतर विकल्प अभी तक है नहीं लेकिन ये जो great philosophers ancient Greek philosophers थे ये democracy को इतना ज़्यादा ताउज्जो देते नहीं थे इनका मानना था कि democracy जो है उसमें हर एक व्यक्ति के उपर एक moral responsibility आती है इसा इनका मानना था तो इसलिए democracy के idea को पूरी तरीके से reject करते थे और अलग-लग जो लोग है उसमें जो इनका मानना था कि जो ruler है वो philosophically benevolent होना चीए लेकिन democracy नहीं होना चीए ऐसा मानना था इनका तो जो democracy के supporter थे supporter थे उनमें दो व्यक्ति important थे इन दोनों ने मिलके एक तरीके से पाइथागोर्स के खिलाफ एक सड़ियन तर अच्छा और इनको एक तरीके से ये मार देना चाहते थे और पाइथागोरियन जो scholars थे जो पाइथागोर्स को follow करते थे इन सभी को ये बार-बार target करते थे इनके उपर attack करते थे इनके खिलाफ एक तरीके से rebel हुए कि पाइथागोर्स जो है वो डेमोकरिसी के खिलाफ है लोगों के खिलाफ है साथ ही साथ जो एक दूसर रिजन ये भी था कि ये जो spiritual रिजन देते थे mathematics को इतना ज़्यादा तउज़ देते थे music को इतना तवज़ देते थे जो की एक तरीके से challenge करता था mythology को जो Greek mythology है उसमें अपने तरीके बता रखे थे कि आपको इश्वर से कैसे जूड़ना है spirituality क्या है लेकिन ये अपने खुद की philosophy दे रहे थे उसमें ये meeting किया करते थे पाइथागोरियन जो scholar थे जो पाइथागोर्स के जो students थे वो सब तो इनके उपर attack किया गया उस building को पूरी तरीके से घेर लिया गया और उनके उपर उस building को पूरी तरीके से आग लगा दी गई चारों तरफ से अब यहां पे आके historians का कुछ मतवेद है कुछ लोगों का मानना है कि इस building में उस समय पाइथागोर्स भी मौजूद थे और जब ये building को आग लगाई गई तो बहुत सारे लोग मारे गए उसमें से एक पाइथागोर्स भी थे पाइथागोर्स इस आग में मारे गए कुछ लोगों का मानना है कि पाइथागोर्स उसमें थे ही नहीं इस समय पे तो डेथ की अब बात कर रहा हूँ मैं आपको बता रहूँ कुछ लोगों का मानना है कि वो यहां से भाग निकलने में शक्षम रहे और वो आगे चलके जो अटेक हुआ इनकी वजय से आगे चलके वो आगे जाके मारे गए वहाँ पे इसमें वो इंजर्ड हो गए थे और कुछ लोगों को आगे जाके उनको टार्गेट किया गया डेलोस में जब वो थे तो वहाँ पे उनकी मिरती हुई ठीक है और डेलोस में क्या सोरी ये एक वेक्ति थे इनके स्ट्डियंट और इनके जो मित्र थे उनसे मिलने के लिए गए थे वहाँ पे इनकी डेथ हुई वहाँ पे इन पे उपर अटेक हुआ कुछ लोगों का मानना है कि ये वहाँ से निकल गए थे ये जो अटेक हुआ था जो बिल्डिंग पे अटेक हुआ था और पाइथागोरियंस को मारा गया था वहाँ से निकल गए थे और निकलने के बाद ये एक जगह पहुँचे थे जिसका नाम है मेटा पॉंटं मेटा पॉंटं में जाके एक मंदिर में छुप गए थे और वहाँ पे इनको खाने को कुछ भी नहीं मिला और 40 दिन तक ये भूखे पैसे रहने की वज़े इनकी डेथ हो गई थी स्टार वेशन देथ हो गई थी Metapontum नाम की जगए Italy में है, वहाँ पे इनकी death हो गई थी, ये लगभग माना जाता है, ऐसा ये जो evidence है ये कहते हैं, पूरी तरीके से clear नहीं है कि इनकी exactly death कब हुई ठीक है, तो ये है हमारे Pythagoras की जीवनी और उनका contribution, hopefully आपको सारी चीजे clear हुई होगी, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा, तो like और share तो करी सकते हैं, और आने वाले वीडियोज को देखने के लिए चैनल को subscribe भी कर सकते हैं So thank you so much for watching this video See you in next class